हेलो friends, आज हम बनाएँगे tamatarkichutney। आप इसे side dish के रूप में बना सकते हैं या कभी भी सब्जी बनाने का मूड नहीं है और आपको कुछ चटपटा सा खाना है तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम सामान के साथ में ये बन करके रेडी हो जाती है। आप इसे खिचड़ी के साथ में सर्व कर सकते हैं, रोटी या पराठे के साथ में भी, या सिंपल दाल चावल के साथ में भी आप इसे खा सकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है टमाटर। ये अच्छे पके पके और लाल टमाटर हम लेंगे ताकि ये जल्दी से गल जाए। तो इसे सबसे पहले मैंने धो लिया है और इस तरह से बारीक बारीक काट लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि तो सारे टमाटर मैंने इसी तरह से काट करके रख लिया है। यहाँ पर पांच हरी मिर्च है, इसे मैंने बीच से चीरा लगा लिया है। आठ नौ लहसुन की कलियाँ हैं, इसे बारीक काट करके लिया है। मेथी की पत्तियाँ हैं, इन्हें भी मैंने धो लिया है। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डाला है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए हम एक चम्मच इसमें जीरा डालेंगे, आधा चम्मच राई है, कटे हुए लहसुन डाल देंगे। लहसुन का कलर हल्का सा चेंज हो जाए उसके बाद हम इसी में हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च भून जाए उसके बाद हम इसमें मेथी की पत्तियाँ डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से भून जाए हम इसमें टमाटर डाल देंगे कटे हुए और ढक कर के लगभग चार से पाँच मिनट के लिए cook कर लेंगे। बीच बीच में हम, हम इसे चेक करते रहेंगे। तो लगभग चार से पाँच मिनट के बाद चेक कर लेते हैं हम इसे। तो टमाटर ने बहुत सारा पानी छोड़ दिया था अपना और ये उसके बाद में देखिए पकने लगी है थोड़ी थोड़ी सी। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। आधा कटोरी मैंने यहाँ पर मटर डाला है। मटर डालने से इसका स्वाद और भी ज़्यादा अच्छा आता है। तो मटर डाल करके हम इसे फिर से चम्मच चला करके इसे चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे ढक करके। आप इसे बीच बीच में चेक करते रहिए। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि मटर और टमाटर अच्छे से गल ना जाए। टमाटर बहुत सारा पानी छोड़ती है तो टमाटर का जो पानी है उसे हमें सुखा देना है, नहीं तो ये बहुत खट्टी खट्टी सी और अजीब सी लगेगी। तो इसका सारा पानी सूख जाए उसके बाद हम इसमें लास्ट में डालेंगे धनिया की पत्ती। गैस को बंद कर देंगे और ये तैयार है हमारी चटनी। तो आप इसे किसी भी चीज़ के साथ में सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आपको मीठा पसंद है तो यहाँ पर आप एक चम्मच शक्कर या गुड़ गुड़ भी डाल सकते हैं। और मुझे तो ये चटपटा सा ही पसंद है, इसलिए मैं यहाँ पर गुड़ या शक्कर कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।